Hi friends, welcome है हमारे यूट्यूब चैनल्स पे। आज हम बात करेंगे यहाँ पर महत्वपूर्ण झीलें और नदियाँ जो भी इंपॉर्टेंट होते हैं, अक्सर Exams में पूछे जाते हैं। ये टेस्ट नंबर फोर है और ये सभी क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये सभी Exams में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं क्वेश्चन, वही हमने सिलेक्ट किए जो Exams में बार बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये all states, PCS, railway, NTPC, SSC, army, CRPF and all states जितने भी नर्सिंग Exams होते हैं, जो भी उसमें जीके के या जनरल नॉलेज के क्वेश्चन, जीएस के जो भी आते हैं, वो हमने सभी क्वेश्चन सिलेक्ट किए हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं सभी परीक्षाओं के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं ये क्वेश्चन और काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है यहाँ पर। यहाँ पर आप देख लें नदियाँ, झील्स और डैम के बारे में अक्सर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन काफ़ी अच्छे हैं, यहाँ पर देख लें क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, अगर आपको आंसर आता हो तो बता सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पे दिया गया, एशिया की सबसे बड़ी खारे पानी की झील कौन सी है? अकॉर्डिंग टू ऑप्शन आपको अपना आंसर बताना होगा। Which is the largest salt water lake is in Asia, आपको बताना है इसका आंसर राइट क्या होगा। एशिया की जो सबसे बड़ी खारे पानी की जो झील है वो कौन सी है? ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा, चिल्का झील। ये एशिया की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है या salt water lake in Asia. Option B इसका राइट आंसर है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका चिल्का झील इसका राइट आंसर है, मतलब Chilka lake. Okay, question number two है, इसी से मिलता जुलता देख लें, कंफ्यूजन न रहे इन फ्यूचर। क्वेश्चन नंबर टू पे दिया गया है भारत की खारे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? यहाँ पर भारत की पूछी गई है, ठीक है, जिसमें कि चिल्का झील भी भारत में ही स्थित है। अब लेकिन आपको इस तरह बताना है, भारत की जब भी पूछा जाए भारत की खारे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है, which is the largest salt water lake in India, तब इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। क्या? सांभर झील। सांभर झील ये राजस्थान में स्थित है, ये भारत की खारे पानी की सबसे बड़ी झील है, ठीक है। लेकिन चिल्का झील भी भारत में स्थित है, ये उड़ीसा राज्य में स्थित है। कहाँ? उड़ीसा राज्य में स्थित है। लेकिन जब भी पूछा जाए एशिया की सबसे बड़ी खारे पानी की झील कौन सी है, तब आप आंसर बताएंगे चिल्का झील। जब पूछा जाए भारत की खारे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है, तब आप बताएंगे सांभर झील। सांभर झील कहाँ है? राजस्थान में। चिल्का झील कहाँ है? उड़ीसा में। इनका प्लेस भी बहुत पूछा जाता है, कौन कौन से राज्य में ये स्थित है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, यहाँ पर अगर पढ़ना चाहे तो पढ़ सकते हैं। एक पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, भारत की सबसे लंबी झील कौन सी है? वेम्बानाड झील। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में कई बार पूछा गया है। वेम्बानाड झील कहाँ स्थित है? बहुत बार पूछा जाता है, केरल राज्य में स्थित है। कहाँ स्थित है? केरल राज्य में। ये भारत की सबसे लंबी झील है। कौन सी? वेम्बानाड। ओके, खारे पानी के एशिया की कौन सी सबसे बड़ी झील है? चिल्का झील। कहाँ स्थित है? उड़ीसा में स्थित है। भारत की खारे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? सांभर झील। लेकिन भारत की सबसे लंबी झील कौन सी है? क्वेश्चन पे थोड़ा सा डिफरेंस होगा, बस इतनी में क्वेश्चन बदल जाता है, ठीक है। तो भारत की सबसे लंबी झील कौन सी है? वेम्बानाड। कहाँ स्थित है? केरल में। ये बात ध्यान रखनी है। ओके, क्वेश्चन नंबर है यहाँ पर थ्री, सभी कंफ्यूजन आज हम दूर कर देंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री है, भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? Which is the longest river of India according to option क्या होगा इसका राइट आंसर? ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। क्या गंगा रिवर या गंगा नदी? ये भारत की सबसे लंबी नदी है। ओके, इसकी जो लंबाई है जहाँ से ये ओरिजिनेटेड होती है गंगोत्री से 2525 किलोमीटर है, ठीक है। कहीं कहीं दिया गया है 2510 किलोमीटर है, लेकिन कभी भी दोनों एक साथ नहीं दिए जाते। जब भी इनकी लंबाई पूछी जाती है तो दोनों में से एक ही ऑप्शन आपको एग्जाम्स में मिलेगा, 2510 मिल सकता है या 2525 मिलेगा। ओके, तो ध्यान रखना है आपको, इसकी जो लंबाई है 2510 किलोमीटर या 2525 किलोमीटर। ये मोस्टली कई बार दिया गया, कमीशन भी अलग अलग आंसर देता है, तो अकॉर्डिंग टू ऑप्शन जब भी दिया जाए आपको सॉल्व करना होगा, दोनों एक साथ कभी नहीं दिए जाएंगे। इसका जो मुहावना है कहाँ पर जाके गिरती है? ये बे ऑफ बंगाल पे गिरती है। कहाँ? बंगाल की खाड़ी पे निकलती कहाँ है? उत्तराखंड के गंगोत्री से। ओके, कौन सी rivers? Ganga river. Okay, next question है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर है, आप पढ़ लें, अपना आंसर बताएं। दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी? Which is the longest river of of the South India. यहाँ पर पूछा गया है साउथ इंडिया की। अभी बात कर रहे थे भारत की, अब बात कर रहे हैं यहाँ पर साउथ इंडिया की जो सबसे लंबी रिवर है वो कौन सी है। अकॉर्डिंग टू ऑप्शन जो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। कौन सी? गोदावरी। ये दक्षिण भारत की सबसे लंबी रिवर रिवर्स है, नदी है, ठीक है। कौन सी? गोदावरी। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिए आप, मोस्टली पूछी जाती है एग्जाम्स में। और भी रिलेटेड जो तत्व हैं उनको भी ध्यान रखिए। Godavari is the largest in peninsular in India. कई बार पूछा जाता है एग्जाम्स में प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी, ये पेनिनसुलर जो लिखा है ना यहाँ पर, इसका मतलब होता है प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है, तो आपका आंसर होगा गोदावरी रिवर है, ठीक है। जब भी आपसे पूछा जाए दक्षिण भारत की सबसे बड़ी रिवर, रिवर कौन सी, प्रायद्वीपीय का मतलब यही है कि जब भी मोस्टली पूछा जाता है प्रायद्वीपीय या दक्षिण भारत, तो दोनों का जो राइट आंसर होता है ना वो गोदावरी ही होता है, ठीक है। और इसे किस नाम से जाना जाता है? दक्षिण गंगा के नाम से जाना जाता है। यहाँ पर आप पढ़ लें हिंदी इंग्लिश में, लास्ट में कंफ्यूजन जो क्रिएट होता है उसे हम दूर करेंगे। मोस्टली अभी तक बहुत कंट्रोवर्शियल क्वेश्चन है ये दोनों। वृद्ध गंगा के नाम से किसे जाना जाता है, तभी आपका आंसर होगा गोदावरी। जो बात हम बोल रहे हैं उसे आप अगर लिखना चाहें तो लिख सकते हैं। ओल्ड गंगा कहा जाता है किसे? गोदावरी रिवर को ओल्ड गंगा के नाम से जाना जाता है और दक्षिण की गंगा कहा जाता है दक्षिण गंगा। नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पर, ये किन किन राज्यों में गोदावरी की बात कर रहे हैं, ठीक है। महाराष्ट्र में बहती है, उड़ीसा में, छत्तीसगढ़, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में होकर ये बे ऑफ बंगाल पे अपना मुहावना बनाती है या वहाँ पर जाके गिर जाती है। जो गोदावरी रिवर की लंबाई है चौदह चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर, मतलब एक हज़ार चार सौ पैंसठ किलोमीटर इसकी लंबाई है। अब यहाँ पर इसी से कंफ्यूजन जो कंट्रोवर्शियल रहता है, कावेरी Rivers और गोदावरी रिवर, ये garden of the southern India कहा जाता है किसको? कावेरी Rivers को। तो ध्यान रखना है आपको। और इसे दक्षिण गंगा के नाम से भी इसे भी जाना जाता है और गंगेश ऑफ द साउथ इसे भी जाना जाता है। कावेरी और गोदावरी में ये दोनों में समानता है, लेकिन अब देखिए डिफरेंस क्या है, क्वेश्चन किस तरह पूछा जाएगा तब आपका आंसर क्या होगा, ठीक है। यहाँ पर हम जो भी कंफ्यूजन है उसे हम क्लियर करते हैं। गोदावरी रिवर को साउथ गंगा कहा जाता है, केवल क्या दक्षिण गंगा के नाम से जाना जाता है। लेकिन जब आपसे पूछा जाए दक्षिण भारत की गंगा किसे कहा जाता है, तब आप बताएंगे कावेरी को, ठीक है। ये मोस्टली कई बुकों में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स है, ठीक है, और इसका कन्फ्यूजन मोस्टली सभी को क्रिएट होता रहता है। तो जब भी आपसे पूछा जाए दक्षिण गंगा के नाम से किसे जाना जाता है, तब आप बताएंगे गोदावरी रिवर को। ओके, जब पूछा जाए दक्षिण भारत की गंगा किसे कहा जाता है, तब आप बताएंगे कावेरी Rivers को, ठीक, ठीक है। ये थोड़ा सा बेसिक डिफरेंस है इन दोनों Rivers पे, ये पॉइंट आप लिख लें, याद कर लें, ठीक है। मोस्टली ये कहीं भी किसी भी बुक में ज़्यादा अच्छे से डिफाइन नहीं किया गया है, इसलिए आप इसे समझ लें। दक्षिण गंगा गोदावरी और दक्षिण भारत की गंगा वो कावेरी को कहा जाता है, और वृद्ध गंगा ना के नाम से भी गोदावरी को जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव है, आप पढ़ लें, अपना आंसर बताएं। क्वेश्चन नंबर फाइव ये लिखा है चिल्का झील किस राज्य में स्थित है। यहाँ पर आपको मौका मिलता है, आप अपने आप को जांच सकते हैं, आपकी तैयारी कैसे चल सकती है, चल रही है, और यहाँ पर आप स्पीच टेस्ट जैसा आप महसूस करेंगे, आप स्पीच टेस्ट दे रहे हैं या ऑनलाइन पेपर दे रहे हैं। In which state is the Chilka lake located, अभी हमने बताया था कहाँ स्थित है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा, ये उड़ीसा में स्थित है। कौन सी river? Chilka Rivers. Next question पे चलते हैं, थोड़ा फास्ट चलेंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स, अपना आंसर आप थोड़ा फास्ट बताएंगे, जल्दी से बताएं अपना आंसर। क्वेश्चन नंबर सिक्स का, भारत की सबसे बड़ी लैगून झील कौन सी है? Which is the largest lagoon lake of India. इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए चिल्का झील। ये भारत की सबसे बड़ी लैगून झील के नाम से भी जानी जाती है। जो भी पॉइंट हमने बताए हैं चिल्का झील से रिलेटेड सारे लिख लें, मोस्टली यहाँ से बहुत क्वेश्चन बनते हैं एग्जाम्स में। लैगून झील भी इसी कहा जाता है। थोड़ा बता देते हैं लैगून झील होती क्या है। ये अपना इंडिया का हमने पेनिनसुलर बना दिया। पेनिनसुलर का मतलब होता है जो समुद्र से चारों ओर से घिरा होता है उसे पेनिनसुलर के नाम से जाना जाता है। यहाँ पर ये उड़ीसा राज्य स्थित है। उड़ीसा राज्य के पास ये क्या है, ये कोस्टल एरिया है, ठीक है, ये समुद्र है। यहाँ पर थोड़ी सी बालू हो जाती है, यहाँ पर पानी भर जाता है, ठीक है। यहाँ पर यूँ है कि लैंड हो जाता है या बालू या कंकड़ कुछ पेबल्स इकट्ठा हो जाएंगे, यहाँ पर जो पानी भर जाएगा इसी को क्या कहा जाता है, इसे लैगून कहा जाता है। क्या? लैगून कहा जाता है, ठीक है। ये बात ध्यान में रखनी है आपको। इंडिया ये है, इसके जो कोस्टल में ये उड़ीसा है, उड़ीसा के राज्य में यहाँ पर थोड़ी सी बालू जम जाती है, समुद्र वाले एरिया में या पानी वाले एरिया में बीच में क्या होता है, पानी भर जाता है, इसी को पानी फिल हो जाता है, इसी को क्या कहा जाता है, लैगून कहा जाता है। भारत की जो सबसे बड़ी लैगून झील कौन सी है, उड़ीसा में है, चिल्का झील के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सेवन, सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिए गए हैं, ये कई कई बार एग्जाम्स में रिपीट होते रहते हैं। बुलर झील, ये सभी एग्जाम्स के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। बुलर झील किस राज्य में स्थित है, ये किसमें स्थित है? ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा, जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर हमारा एट, पढ़ ले जल्दी से अपना आंसर बताएं। भारत की मीठे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? ऐसे क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं। Which is the largest fresh water lake in India, fresh water कहते हैं मीठे पानी को। ओके, तो राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर ऑप्शन सी होगा, बुलर झील कहा जाता है। कौन सी? भारत की जो मीठे पानी की मतलब फ्रेश वाटर की जो सबसे बड़ी झील है ना, वो बुलर झील है। कहाँ स्थित है? जम्मू कश्मीर में स्थित है। ये भी बहुत पूछा जाता है किस राज्य में स्थित है? जम्मू कश्मीर में स्थित है। ओके, ये पढ़ ले, बुलर लेक झील इंग्लिश में इस तरह लिखा जाता है, largest fresh water lake in the India. ये जम्मू कश्मीर में या कश्मीर वैली में ये सिचुएटेड है, ठीक है। इसकी जो लंबाई है ये चालीस किलोमीटर के आसपास है, ठीक है। यहाँ पर आप पढ़ लें एडिशनल जानकारी, आपको राज्य ध्यान रखना है। और मीठे पानी की झील जम्मू कश्मीर में कौन सी है? बुलर झील है। ओके, ये भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है। नेक्स्ट नंबर पढ़ें क्वेश्चन, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नंबर नाइन, लोनार झील किस राज्य में स्थित है? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, महाराष्ट्र में स्थित है। लोनार जो लेक है, झील है, वो कहाँ स्थित है? महाराष्ट्र में स्थित है, ठीक है। इसे और किस नाम से जाना जाता है, जो भी क्वेश्चन बनते हैं देख लें। लोनार झील को क्रेटर झील के नाम से भी जाना जाता है। एक क्वेश्चन पूछा जाता है किस झील का निर्माण उल्कापिंड के गिरने से हुआ है, मतलब मेटेरियोट के गिरने से हुआ है, तो आंसर होगा आपका लोनार झील का निर्माण हुआ है, ठीक है। इसे क्रेटर झील के नाम से जाना जाता है और उल्कापिंड के गिरने से इसका निर्माण हुआ है। किसका? लोनार झील का। स्थित कहाँ है ये? महाराष्ट्र में स्थित है। बहुत पूछी जाती है क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर टेन है, लोकटक झील किस राज्य में स्थित है? आपको बताना है यहाँ पर लोकटक झील पूछी गई है। ऊपर लोनार थी, महाराष्ट्र में बात किया है हमने उसके बारे में। अब यहाँ पर लोकटक, लोकटक मिलता जुलता है, ध्यान रखें थोड़ा सा डिफरेंस है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा, मणिपुर में स्थित है। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। लोकटक झील मोस्टली Exams में पूछी जाती है, public service commission, army, police, RRB, NTPC. जो लोकटक झील है किस राज्य में है? मणिपुर राज्य में स्थित है। चलिए बात करते हैं यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। क्वेश्चन नंबर हमारा इलेवन, क्वेश्चन नंबर इलेवन जो पब्लिक सर्विस कमीशन अक्सर पूछती है, पूर्वोत्तर राज्य की मीठे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा लोकटक झील। ये मणिपुर राज्य में स्थित है। ये पूर्वोत्तर का मतलब होता है पूर्व भारत की, पूर्व भारत की जो मीठे पानी की सबसे बड़ी झील है कौन सी है? लोकटक झील है। जब पूछा जाए भारत की मीठे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है, तब आपका आंसर होगा बुलर लेक। कौन सी? बुलर लेक या बुलर झील, ठीक है। पूर्वोत्तर ध्यान रखना, क्वेश्चन पे थोड़ा फोकस करना, पूछा क्या गया है। क्वेश्चन नंबर है ट्वेल्व, पढ़ लें आप, अपना आंसर बताएं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे दिया गया है, भारत का सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? Which is the highest dam in India? बहुत पूछा जाता है question, right answer option C है टेहरी डैम या टेहरी बांध। ये भारत का सबसे ऊंचा बांध है। लिख ले क्वेश्चन या याद कर लें आप, जो भी कंफ्यूजन है क्लियर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर है थर्टीन, तेरह नंबर, टेहरी बांध किस नदी पर स्थित है? क्वेश्चन पूछा जाता है, राइट आंसर ऑप्शन सी होगा इसका, भागीरथी नदी पर है। कहाँ पर है? भागीरथी नदी पर। ओके, टेहरी जो बांध है या टेहरी डैम है किस नदी पर है? भागीरथी नदी पर बना हुआ है। और किस राज्य में है? तब आपका आंसर होगा ये यूके में है। यूके मतलब उत्तराखंड, ना कि यूनाइटेड किंगडम। ओके, टेहरी बांध ये हाईएस्ट बांध है, यह हाईएस्ट डैम है। कहाँ का? इंडिया का। आपको ये बात ध्यान में रखनी है अपने। Tallest dam in India is the Tehri dam. Bharat का ये सबसे ऊंचा डैम है। स्थित कहाँ है? कई बार पूछा जाता है, ये उत्तराखंड में स्थित है। जब आपसे बाय the way पूछ लिया जाए, पब्लिक सर्विस कमीशन के लिए है क्वेश्चन, जो नेक्स्ट पॉइंट मेंशन है, दुनिया का जो सबसे ऊंचा बांध है वो कौन सा है? ये लिखा है जिनपिंग फर्स्ट डैम। ये दुनिया का सबसे ऊंचा बांध है। दुनिया का जब सबसे ऊंचा बांध पूछा जाए, डैम पूछा जाए, तब आप बताएंगे जिनपिंग, ये चाइना में स्थित है। कहाँ? चाइना में। भारत का पूछा जाएगा तब आप बताएंगे Tehri dam. Okay, next question है आपके लिए फोर्टी नंबर, पढ़ लें आप, आंसर बताएं। भारत का सबसे लंबा बांध कौन सा है? Which is the longest dam in India. अब बात करें यहाँ पर लंबा बांध मतलब लॉन्गेस्ट के बारे में, राइट आंसर ऑप्शन बी होगा इसका राइट आंसर। ठीक है, पहले जब बात किया था टेहरी डैम के बारे में, वो सबसे ऊंचा बांध होता है। कौन सा? ऊंचा मतलब टॉलेस्ट या हाईएस्ट बांध के बारे में बात करेंगे। यहाँ पर हमने लंबा बांध किया है, ठीक है, लॉन्गेस्ट, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा हीराकुंड डैम। ठीक है, ये कई बार पूछा गया है किस राज्य में या किस नदी पे, तो यहाँ पर पढ़ लें आप, फिर बता सकते हैं अपना आंसर। क्वेश्चन नंबर पंद्रह पे दिया गया है, हीराकुंड बांध किस नदी पर बना हुआ है? तो राइट आंसर है ऑप्शन ए, महानदी पे बना हुआ है। किस नदी पे? महानदी पे। नेक्स्ट पॉइंट पूछा जाता है जो एग्जाम्स में कि महानदी किस राज्य में स्थित है, तब आप बताएंगे उड़ीसा राज्य में स्थित है। एक क्वेश्चन और पूछा जाता है जो हीराकुंड बांध है वो किस राज्य में स्थित है, तो आप बताएंगे उड़ीसा राज्य में स्थित है। ओके, किस नदी पे बना है? महानदी में बना है। ओके, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, थीन बांध किस नदी पर बना हुआ है? On which river is the Thein dam built? किस नदी पे बनाया गया है भाई? बताएं अपना आंसर। राइट आंसर है ऑप्शन सी, रावी नदी पर। रावी रिवर पर थीन डैम बनाया गया है। कई बार एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछा गया है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन में और पुलिस में भी। क्वेश्चन है यहाँ पर सेवेंटीन नंबर, पढ़ लें आप, अपना आंसर बताएं। पोंग डैम या पोंग बांध किस नदी पर बना हुआ है? ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा ब्यास नदी पर। किस नदी पर? ब्यास नदी पर। क्वेश्चन है यहाँ पर एटीन, क्वेश्चन नंबर एटीन पे दिया गया है गांधी सागर बांध किस राज्य में स्थित है? काफ़ी इंपॉर्टेंट है, राइट आंसर ऑप्शन बी है इसका, मध्य प्रदेश में है। गांधी सागर जो बांध है ना, डैम, वो किस राज्य में है? ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है मध्य प्रदेश में। और ये पूछा जाता है किस नदी पर बना हुआ है। क्वेश्चन नाइनटीन से क्लियर हो जाएगा, गांधी सागर बांध किस नदी पर बना हुआ है? ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा चंबल नदी पर बना है। किसमें? चंबल रिवर पर बना है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, राज्य पूछा जाएगा मध्य प्रदेश बताएंगे। और जब भी आपसे पूछा जाए कि किस नदी पर बना है तो चंबल रिवर से या चंबल से नदी बताएंगे आंसर। क्वेश्चन है मिलता जुलता इसी तरह काफ़ी कंफ्यूजन वाला होता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पढ़ लें आप, अपना आंसर बताएं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, क्वेश्चन नंबर बीस पे दिया गया है, राणा प्रताप सागर और जवाहर सागर बांध किस नदी पर बने हुए हैं? दोनों का आंसर एक ही है, कभी-कभी अलग-अलग भी पूछा जा सकता है आपसे एग्जाम्स में कि राणा प्रताप सागर बांध कहाँ, किस नदी पर बना हुआ है। तो जो आंसर है ना ट्वेंटी का ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है, चंबल नदी पर। अगर आपको अपना आंसर आया करे तो आप बेहिचक बताया करें, इससे आपका टेस्ट कॉन्फिडेंस अच्छा होगा, आपको एग्जाम्स में हेजिटेशन न महसूस होगी आपको अपना आंसर बताने में। ओके, तो राणा प्रताप सागर और जवाहर सागर जो बांध है ना, ये चंबल नदी पर बने हुए हैं, और जो गांधी सागर बांध है वो भी चंबल नदी में बना हुआ है, ठीक है। तो ये दोनों आंसर कॉमन से है, लेकिन राज्य डिफरेंट डिफरेंट है। अब थोड़ा बात कर लेते हैं इनके बारे में। ये जो दोनों हैं, राणा प्रताप सागर, जवाहर सागर, ये दोनों राजस्थान में है। कहाँ है? राजस्थान में। ये बात लिख ले, बहुत पूछा जाता है एग्जाम्स में कि राणा प्रताप सागर और जवाहर, ये जवाहर सागर बांध किस राज्य में? राजस्थान में। जब गांधी सागर की बात करेंगे तब आप एमपी बताएं कि ये बात लिख लें आप। क्वेश्चन नंबर है यहाँ पर ट्वेंटी वन। जिस तरह कमीशन आयोग क्वेश्चन पूछता है उसी तरह हम आपको बता रहे हैं कैसी कंडीशन लगाता है वो एग्जाम्स में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, भारत के किस नदी घाटी में अधिकतम दर्रे हैं? बहुत बार एमपी पीसीएस में पूछा गया है, और भी यूपी पीसीएस में भी, और भी कई एग्जाम्स में पूछा जाता है क्वेश्चन। किस नदी घाटी में अधिकतम दर्रे हैं? राइट आंसर है ऑप्शन डी, चंबल नदी घाटी में। भारत के किस नदी घाटी में अधिकतम दर्रे हैं? ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा, ऑप्शन डी चंबल Rivers नदी घाटी में, चंबल नदी घाटी में। क्वेश्चन है यहाँ पर ट्वेंटी टू, पढ़ लें आप जल्दी से अपना आंसर बता सकते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू में मेंशन है, दक्षिण भारत की सबसे बड़ी नदियों में से कौन सी नदी अरब सागर में गिरती है? कौन सी Rivers जो दक्षिण भारत की सबसे बड़ी Rivers है अरब सागर में गिरती है, मतलब अरेबियन सी पे। राइट आंसर ऑप्शन डी होगा ताप्ती रिवर, नर्मदा रिवर, इसलिए ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। ओके, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन है यहाँ पर, पढ़ लें आप ट्वेंटी थ्री, गंगा नदी के किनारे बसा सबसे बड़ा शहर कौन सा है? काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अकॉर्डिंग टू ऑप्शन बताएं आंसर। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा कानपुर सिटी। कानपुर जो शहर है गंगा नदी के किनारे बसा सबसे बड़ा शहर है। ये गंगा रिवर से जा रही है, कानपुर इसके दाहिने ओर स्थित है। ये कई बार पूछा गया एग्जाम्स में, गंगा नदी के किनारे जो कानपुर बसा हुआ है वो गंगा नदी के बाएं तरफ स्थित है या दाहिने स्थित है? तो आपको ध्यान में रखना है ये राइट साइड स्थित है। किससे? राइट साइड। ये गंगा रिवर इस तरह जाती है इलाहाबाद की तरफ और ये दाहिनी ओर या राइट साइड में कानपुर स्थित है। ये गंगा रिवर के किनारे सिट्यूटेड या बसा हुआ सबसे बड़ा शहर है। ओके, क्वेश्चन है यहाँ पर ट्वेंटी फोर, पढ़ लें आंसर बताएं जल्दी से। मेट्टूर बांध किस नदी पर बना हुआ है? क्या होगा इसका राइट आंसर? राइट आंसर है ऑप्शन सी, कावेरी Rivers पर बना हुआ है। और ये है कहाँ पर? ये तमिलनाडु में है। ओके, और कावेरी नदी का जो मुहावना है ना, जहाँ पर कावेरी नदी मिलती है जाके, ये श्रीलंका है, यहाँ पर कावेरी नदी ये यहाँ पर गिरती है जाके, ठीक है। ये बे ऑफ बंगाल का पार्ट होता है, नीचे वाला इंडियन ओशियन होता है, इधर अरब सागर होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव आप पढ़ लें, आंसर बताएं अपना। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव पे दिया गया इडुक्की बांध किस राज्य में स्थित है? बहुत पूछा जाता है एग्जाम्स में किस राज्य में स्थित है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा, ये केरला में स्थित है। इडुक्की बांध जो है डैम है वो कहाँ स्थित है? वो केरला में स्थित है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, पढ़ें जल्दी से आंसर बताएं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स ये लिखा है फरक्का बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी गंगा Rivers पर बनाया गया है। ये कोलकाता में है। कहाँ? कोलकाता में। अगर राज्य पूछा जाएगा तो आप बताएंगे कोलकाता में ये है। ओके, नदी पूछेगा तो गंगा Rivers बताओगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन पढ़ लें। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन पर लिखा है अलमाटी बांध किस नदी पर बना हुआ है? किस नदी पर बना हुआ है? जल्दी से कमेंट करिए आंसर। कृष्णा नदी पर अलमाटी बांध बना हुआ है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। ओके, और ये है कहाँ अलमाटी बांध? ये कर्नाटक में है, ये भी याद रखना है आपको। क्वेश्चन नंबर है twenty eight, question number twenty eight पे दिया गया है रणजीत सागर बांध किस नदी पर स्थित है? क्या होगा इसका राइट आंसर? राइट आंसर आप जल्दी से कमेंट करें। राइट आंसर ऑप्शन सी इसका होगा, क्या? रावी नदी पर। यह है कहाँ? पंजाब में है। ओके, ये ध्यान रखना है आपको, रावी नदी पर है ये रणजीत सागर बांध। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है और ये पंजाब में सिचुएटेड है। ओके, स्थित है। क्वेश्चन है यहाँ पर ट्वेंटी नाइन, बहुत पूछा जाता है एग्जाम्स में, बांग्लादेश में गंगा नदी को किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा, पद्मा के नाम से जाना जाता है। बांग्लादेश में जब गंगा नदी प्रवेश करती है तो उसे पद्मा के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर thirty number, very very important, काफ़ी चर्चा में रहता है ये अपने आप को लेकर। सरदार सरोवर बांध किस नदी पर बना हुआ है? Sardar Sarovar dam is built on the which rivers? तो क्या होगा राइट आंसर? ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा, नर्मदा Rivers पे बना है। ठीक है, कहाँ बना है? नर्मदा Rivers पे बना है। और इसी में पता है आपको जो सरदार सरोवर, सरदार वल्लभ भाई पटेल की जो सबसे ऊंची मूर्ति है, दुनिया की सबसे ऊंची मूर्ति, ठीक है, उसकी लंबाई आपको बताना है। मैंने उसका नाम बता दिया है, उसका नाम क्या है? Statue of unity. आपको इसकी लंबाई कमेंट बॉक्स में बतानी है। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर आप पॉइंट अगर समझना चाहें समझ सकते हैं। सरदार सरोवर जो बांध है ये ग्रेविटी, ग्रेविटी डैम कहा जाता है। ठीक है, गुरुत्वीय बांध है और ये नर्मदा Rivers पे बना हुआ है। ये लिखा है केवदिया नियर दी नौगांव, नौगांव ये वहाँ का गांव का नाम है और ये गुजरात में स्थित है। जो सरदार सरोवर बांध पूछ लिया जाए आपसे कि किस राज्य में है, तब आप बताएंगे गुजरात में स्थित है। लेकिन इसको जो लाभान्वित होने वाले राज्य हैं वो कौन-कौन से चार स्टेट है? गुजरात, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान। इनको पानी रिसीव होता है, इसी से इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई होती है इसी डैम के माध्यम से। ओके, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर पढ़ लें थर्टी वन, इकतीस नंबर पे दिया गया है गोविंद बंद, गोविंद बल्लभ पंत सागर बांध किस नदी पर बना हुआ है? काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ऑप्शन ए रिहंद नदी पर बना हुआ है। कहाँ? रिहंद नदी पर। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी टू, थर्टी टू पे दिया गया विश्व में सबसे बड़ा विशाल डेल्टा कौन सा है या सबसे बड़ा डेल्टा कौन सा है? ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखें ये बात, अक्सर एग्जाम्स में ये रिपीट होता रहता है। दुनिया का सबसे बड़ा डेल्टा गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा, ठीक है, ये बे ऑफ बंगाल की खाड़ी के मुहावने पर होता है, गंगा मुहावने पर होता है, ठीक है। ये कोलकाता है, कोलकाता के जस्ट बगल में होता है, ये बे ऑफ बंगाल है, ठीक है। यहाँ पर ये गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा है, सबसे बड़ा डेल्टा है यहाँ पर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी थ्री, पढ़ लें आप, अपना आंसर बताएँ। निम्न में से कौन सी नदी अधिकतम मार्ग परिवर्तित करती है, यहाँ पर आपको ये बताना है। तो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा, कोसी नदी। अधिकतम जो मार्ग परिवर्तित करती है वो कौन सी नदी होती है? कोसी Rivers होती है, ऑप्शन डी राइट आंसर। इसकी वजह से बिहार में बहुत प्रलय आ जाती है कोसी नदी, ये अधिकतम मार्ग परिवर्तित करती रहती है, इस वजह से ये और नॉर्थ इंडिया से आती है, नॉर्थ साइड से आती है, खासकर ये हिमालय से क्या कहते हैं नेपाल से निकलती हुई ये बिहार में प्रवेश करती है। तो आपको ये बात ध्यान रखनी है, इसी की वजह ये बहुत ज़्यादा मार्ग परिवर्तित करती है और इसकी वजह से कई कई बार बाढ़ भी आ चुकी है। 2008 में काफ़ी ज़्यादा प्रलय आया था। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर thirty four, thirty four number पे दिया गया, चौंतीस नंबर पे पढ़ लें। भाखड़ा बांध किस नदी पर स्थित है? कई बार पूछा गया क्वेश्चन है। राइट आंसर ऑप्शन सी है, सतलुज नदी नदी पर स्थित है, ऑप्शन सी सतलज Rivers पर भाखड़ा डैम। ओके, और पूछ लिया जाए ये कहाँ पर बना है, राज्य कौन सा, तब आप बताएंगे पंजाब, ये सॉरी हिमाचल प्रदेश। लेकिन जो लाभान्वित होने वाले राज्य है ना, उसको पंजाब को भी इससे लाभ होता है और हरियाणा को भी लाभ होता है इससे, ठीक है। लेकिन स्थित कहाँ पर है भाखड़ा डैम, आप बताएंगे हिमाचल प्रदेश में ये स्थित है। क्वेश्चन है यहाँ पर थर्टी फाइव, थर्टी फाइव पे मेंशन है लक्ष्मी सागर बांध किस नदी पर बना हुआ है? लक्ष्मी सागर जो बांध है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, बेतवा नदी पर बना हुआ है। ओके, ये उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी सिक्स, भारत की लवण नदी के नाम से किस नदी को जाना जाता है? Which river is known as the salt river of India. Question देख लें किस तरह पूछा गया है। इसका जो राइट आंसर है option B according to option, ठीक है, लूनी नदी को भारत की जो लवण नदी के नाम से जाना जाता है या साल्ट रिवर के नाम से। ऊपर झील के बारे में बात कर रहे थे, यहाँ रिवर के बारे में बात कर रहे हैं, ये बात भी ध्यान रखना है, ठीक है। लूनी जो Rivers है ये बहुत बार पूछा गया एग्जाम्स में है, लवण नदी के नाम से लूनी Rivers को जाना जाता है। ओके, ये रिवर है, ऊपर हम लेक की बात कर रहे थे, झीलों के बारे में बात कर रहे थे। और एक बात ध्यान रखना है, लूनी रिवर को भूमि बंधित रिवर के नाम से जाना जाता है। मतलब ये, ये जब लूनी Rivers अजमेर के पास से निकलती है, नाग पहाड़ के आसपास निकलती है, नाग पहाड़ से निकलती है अजमेर के आसपास से, ये क्या होती है, रन ऑफ कच्छ में जाके विलीन हो जाती है, इसलिए इसे भूमि बंधित Rivers या नदी के नाम से भी जाना जाता है। ये बात ध्यान रखना है आपको। भूमि बंधित नदी के नाम से किस नदी को जाना जाता है? आपका आंसर होगा लूनी नदी के नाम से जाना जाता है। कई बार एग्जाम्स में पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर थर्टी सेवन पढ़ लें आप। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन पे दिया गया है भारत की सबसे बड़ी वह नदी कौन सी है? इस तरह ये क्वेश्चन पब्लिक सर्विस कमीशन में पूछा गया था। इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, गंगा नदी को वह नदी के नाम से जाना जाता है, ये बात ध्यान रखनी है। या बृहत्तम नदी कौन सी है, भारत की सबसे बृहत्तम नदी या वह नदी? तो इस तरह क्वेश्चन पूछा जा चुका है वह नदी और बृहत्तम नदी के रूप में। तो राइट आंसर होगा गंगा नदी को वह नदी कहा जाता है, या भारत की सबसे बड़ी वह नदी कौन सी है, गंगा रिवर। इस तरह आपको आंसर मार्क करना है अकॉर्डिंग टू ऑप्शन जब भी ऐसा क्वेश्चन पूछा जाए। और ये क्वेश्चन दो तीन बार पब्लिक सर्विस कमीशन में पूछा जा चुका है और भी अदर एग्जाम्स में भी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर मेंशन है थर्टी एट, भारत में ज्वारी भित्त वाली नदी कौन सी है? ये भी क्वेश्चन पूछा गया एग्जाम्स में कई बार। राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, हुगली नदी। ये ज्वारी भित्त वाली नदी मतलब tidal tidal reef rivers in India किसे कहा जाता है? हुगली Rivers को कहा जाता है। ये कोलकाता में है। कहाँ? इसी के किनारे कोलकाता सिटी स्थित है। क्वेश्चन पूछा जाता है कोलकाता शहर किस नदी के किनारे स्थित है? आपका आंसर होगा हुगली नदी के किनारे स्थित है। ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हिंदी मीडियम से जो भी है वो लिख लें। ज्वारी भित्त वाली नदी कौन सी है? हुगली नदी है, भारत की सबसे बड़ी नदी है। या ज्वारी भित्त, मोस्टली ऐसा पूछा जाता है कि ज्वारी भित्त वाली नदी निम्न में से कौन सी है, तो मोस्टली जब भी क्वेश्चन पूछा जाए तो आपका आंसर होगा हुगली Rivers. ठीक है, और कई बार ये क्वेश्चन पूछा भी गया एग्जाम्स में। चैनल पे नए इसे सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक करें वीडियो को, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, और इसे शेयर कर सकते हैं, लाइक करें और सब्सक्राइब करें। Thanks for watching friend, thank you.